नमस्कार दोस्तों, आप सभी के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। रेलवे की पहला भर्ती का फाइनली नोटिफिकेशन जारी हो गया है दोस्तों। और ये जो भर्ती है ना, वो असिस्टेंट लोको पायलट की वैकेंसी है दोस्तों। इसी वैकेंसी के बारे में ए टू जेड आप सभी को जानकारी बताने वाला हूं कि कैसे सिलेक्शन होता है, सिलेबस क्या-क्या आता है, सब कुछ, साथ ही साथ कितने पदों पे भर्ती जारी हुई है और इसका फॉर्म का अप्लाई डेट भी जारी हो गया है, वो कब से कब तक है, सारा कुछ ए टू जेड इस वैकेंसी के बारे में इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल से बताने वाला हूं। बस आप सभी से एक निवेदन है, इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बार फिर से बता दे रहा हूं, असिस्टेंट लोको पायलट की वैकेंसी का फाइनली नोटिफिकेशन जारी हो गया है। और ये जो है ना दोस्तों, टोटल पोस्ट की बात करूं तो इसमें छप्पन हजार, सॉरी, पांच हजार छह सौ छियानवे पद पे भर्ती जारी हो गई है दोस्तों। और उसके बाद इसमें अप्लाई डेट, अप्लाई डेट भी नोटिफिकेशन में जारी कर दिया है, वो है 20 जनवरी से 19 फरवरी के बीच में होने वाली है। और ये वैकेंसी ऑल इंडिया के लेवल में होने वाली है और आरआरबी की जितने भी जोन है सभी जोन में वैकेंसी आई हुई है दोस्तों। ठीक है, फीस की बात करूं तो इसमें fees general, OBC, EWS candidate का पांच सौ रुपए जो लगता है वही लगेगा और एससी एसटी और ऑल फीमेल कैटेगरी कैंडिडेट का ढाई सौ रुपए फीस है। लेकिन एक चीज मैं आप सभी को बता दूं, ये जो फीस है ना दोस्तों, ये आपका अगर आप एग्जाम में बैठते हो तो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस का चार सौ रुपए रिफंड हो जाता है और एससी एसटी और फीमेल कैंडिडेट का ढाई सौ रुपए, ढाई सौ यानी कि हंड्रेड परसेंट फी रिफंड हो जाता है, जो जो कैंडिडेट एग्जाम में बैठता है सिर्फ उन्हीं का। ठीक है, अब इसमें एज क्राइटेरिया क्या मांगी गई है, आखिर इसमें एज कितना मांगा गया है, तो एज बता दूं एक सात दो हजार चौबीस यानी कि एक जुलाई 2024 के आधार पे ही आपका उम्र की गिनती होगा। और इसमें मिनिमम आपका 18 साल एज होना चाहिए, मैक्सिमम आपका 30 साल एज होना चाहिए दोस्तों। कैटेगरी जैसे कि रिजर्वेशन कैटेगरी होता है, वैसे ओबीसी में हो तो आपको 3 साल की एज में छूट मिलेगा और एससी एसटी हो तो आपको एज में 5 साल की छूट मिलेगा। जो भी गवर्नमेंट का नियम है सारा कुछ लागू होने वाली है। योग्यता, अब देखिए ये जो वैकेंसी है ना, ओनली अभी असिस्टेंट लोको पायलट की वैकेंसी की जारी हुआ है दोस्तों, तो उसी बस का मैं योग्यता बता रहा हूं। बाकी इसके साथ टेक्नीशियन के वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है, ओनली असिस्टेंट लोको पायलट का। तो अगर टेक्नीशियन का भी बता देगा तो पहले देखिए, आप अगर एएलपी के लिए अप्लाई कर सकते हैं तो मिनिमम आपको टेंथ पास होना चाहिए। ठीक है, उसके बाद आप आईटीआई किए हो, आईटीआई में चाहे आपका एनसीवीटी हो चाहे एससीवीटी हो, कोई दिक्कत नहीं है एएलपी के लिए। ठीक है, इसमें देखिए आईटीआई में कौन कौन सा ट्रेड आ जाता है, फीटर आ जाता है, इलेक्ट्रिशियन आ जाता है, मोटर मैकेनिक आ जाता है, डीजल मैकेनिक आ जाता है, इलेक्ट्रिशियन आ जाता है, ऐसे बहुत सारे जो ट्रेड है ना वो सब आ जाते हैं दोस्तों, ठीक है। अब जो टेक्नीशियन पोस्ट के लिए, अब टेक्नीशियन में पहले क्या होता था, पीसीएम यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स से अगर आप पास किए हो ट्वेल्थ तो आप एलिजिबल थे, लेकिन अभी शायद कुछ नोटिस चेंज किया है जिसमें टेक्नीशियन के लिए भी आईटीआई कर दिया है। तो देखते हैं दोस्तों टेक्नीशियन के जब फाइनल नोटिफिकेशन आएगा तब पता चलेगा उसका, ठीक है। लेकिन एएलपी में एक और खुशखबरी, जो इंजीनियरिंग की है, चाहे वो डिग्री हो डिप्लोमा हो, वो भी इसमें एलिजिबल रहता है दोस्तों, लेकिन वो मैकेनिकल ट्रेड के अंतर्गत आना चाहिए, इलेक्ट्रिकल ट्रेड के अंतर्गत आना चाहिए। उसके बाद ये सारा कुछ बता दिया एएलपी का क्वालिफिकेशन का दोस्तों। और जिन बच्चों को, जिन बच्चे या जिन कैंडिडेट, चाहे वो मेल फीमेल कोई भी हो, अगर पिछला जो भर्ती आई थी 2018 में उसका रिटर्न एग्जाम अगर दिलाए होंगे तो उनका इन, उनको उन सभी को इनका सिलेबस के बारे में पता होगा। लेकिन फिर भी मैं एक बार फिर से आप सभी को बता दे रहा हूं, सीबीटी फर्स्ट में सिलेक्शन प्रोसेस तो आपका रिटर्न एग्जाम ही होगा और आपका दोस्तों डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल, अगर एएलपी में होता है तो साइको टेस्ट भी होता है एक, ठीक है। तो चलिए पहले सिलेबस, सिलेबस सीबीटी फर्स्ट का यानी कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पहला का आप लोगों को बता देता हूं। तो इसमें आपका 75 क्वेश्चन रहेगा, 60 मिनट का टाइम रहेगा, one by third negative marking रहेगा दोस्तों, ठीक है। लास्ट टाइम आपका 33 के आसपास में सिलेक्शन ले आ, कर दिया गया था, 33 34 ऐसा नंबर में नॉर्मलाइज करके वो 40 43 चला गया था, ठीक है। अब देखिए इसमें रीजनिंग आपका 20 क्वेश्चन आएगा, आपका मैथ्स 20 क्वेश्चन आएगा, आपका साइंस 25 क्वेश्चन आएगा और आपका करंट अफेयर्स 10 क्वेश्चन आएगा। टोटल 75 क्वेश्चन हो गया, 60 मिनट का टाइम मिलेगा, one by third negative marking रहेगा दोस्तों। और एक चीज मैं बता दूं, ये ओनली ओनली आपका क्या रहेगा, क्वालिफाइंग नेचर का, तो घबराना नहीं है कि क्या है कैसा है, ओनली क्वालिफाइंग, इससे मेरिट से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। अब जो देखिए सीबीटी फर्स्ट क्वालिफाई कर लेगा वो सीबीटी टू के लिए बुलाया जाएगा। तो सीबीटी टू का सिलेबस क्या आप लोगों को बता दूं तो इसमें दो पार्ट में होगा, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए आपका मेन होगा दोस्तों, जिससे आपका मेरिट बनेगा, और पार्ट बी आपका ओनली क्वालिफाइंग रहेगा, ठीक है। तो देखिए पार्ट ए का मैं आपको सभी को सबसे पहले आप लोगों को बता देता हूं। तो पार्ट ए में 100 क्वेश्चन आपका आएगा, 90 मिनट का टाइम मिलेगा, निगेटिव वन बाई थर्ड जो रहता है वही रहेगा दोस्तों। इसमें मैथ्स आपका 25 क्वेश्चन रहेगा, रीजनिंग आपका 25 क्वेश्चन रहेगा, जनरल अवेयरनेस, ठीक है, और जीके जीएस यानी कि जीके जनरल अवेयरनेस आपका सौ, दस क्वेश्चन रहेगा, करंट अफेयर्स भी आ सकता है इसमें, और उसके बाद साइंस आपका 40 क्वेश्चन रहेगा। इस प्रकार से टोटल 100 क्वेश्चन आने वाली है दोस्तों आप सभी के लिए, ठीक है। अब देखिए इसी से आपका मेरिट बनने वाला है। अगर जो भी कैंडिडेट टेक्नीशियन के लिए अप्लाई करते हैं ना तो उनका इसी से बस मेरिट बन जाएगा, ठीक है। अब ये पार्ट बी, पार्ट बी में आपका 75 क्वेश्चन रहेगा, 60 मिनट का टाइम रहेगा, one by third negative marking रहेगा। इसमें एक चीज बता दूं, जो कैंडिडेट जिस ट्रेड से आईटीआई किया गया है उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा, जो इंजीनियरिंग किया हुआ है तो उसके इंजीनियरिंग का ब्रांच के अनुसार से क्वेश्चन आएगा। तो ये सभी का एक खुशखबरी है। ट्रेड की बात करूं तो इसमें दोस्तों ये ओनली क्वालिफाइंग नेचर का है, मेरिट से कोई लेना देना नहीं है। और ये 75 क्वेश्चन 60 मिनट निगेटिव वन बाई थर्ड रहेगा। अब देखिए एएलपी में मिनिमम 42 मार्क्स आपको लाना है, यानी कि 55 परसेंट इसमें तभी आप चयन होगे। लेकिन टेक्नीशियन में 26.25 परसेंट अंक ले आते हो, यानी कि 35 के आसपास बनेगा तो आप सिलेक्टेड हो, ठीक है, क्वालिफाई कर जाते हो। तो इस प्रकार से इसका मैं बता दिया दोस्तों। अब देखिए आप ये मत सोचिएगा कि ओनली क्वालिफाइंग नंबर ले आने से हमारा मेरिट पे नाम आ जाएगा, तो आप ये बात हमेशा ध्यान के रखिएगा। अभी देखिए कंपटीशन धीरे धीरे बढ़ते जा रही है, तो आपको ये सोचना है। अभी देखिए आपको आपके पास पांच से छह महीना का टाइम मिल जाएगा, क्योंकि लास्ट टाइम का तो वैकेंसी पूरा करने में चार से पांच साल लग गई थी। तो इसीलिए मैं आप सभी को बोल रहा हूं कि इस बार आप सभी के पास मौका है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए इसमें मेरिट कैसे बनेगा, तो एएलपी का बता रहा हूं दोस्तों, असिस्टेंट लोको पायलट का। तो सीबीटी टू में आपका जो नंबर लाया रहेगा उसका सत्तर परसेंट, ठीक है, और तीस परसेंट आपका किसका रहेगा, साइको का, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका एएलपी का मेरिट बनेगा। उसके बाद टेक्नीशियन का, तो टेक्नीशियन का मेरिट आपका ओनली सीबीटी टू के नंबर के आधार पर रहेगा। आखिर आपको इस भर्ती में अगर अप्लाई करते हैं तो सैलरी कितना मिलेगा, तो देखिए अभी तो ये नोटिफिकेशन ओनली ओनली कितना है, कौन सा है, एएलपी टेक्नीशियन का, सॉरी एएलपी का, तो असिस्टेंट लोको पायलट का। इसमें आपको उन्नीस हजार नौ सौ आपका बेसिक पे के हिसाब से आप ये समझ लीजिए तीस हजार ज्वाइन करते ही आपको इन हैंड सैलरी मिलने वाली है, तीस हजार से भी ऊपर हो जाने वाली है दोस्तों। तो ये आप सभी के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। टेक्नीशियन का भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है दोस्तों, नहीं तो मैं उसका भी बता देता, ठीक है। अभी ओनली असिस्टेंट लोको पायलट का ही है और इसी के वैकेंसी के बारे में टोटल बता दिया मैं। अब चलिए आप लोगों को इसका नोटिफिकेशन दिखा देता हूं, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जो यकीन नहीं करते हैं। तो आप सभी को मैं बता दूं, यकीन करना सीखिए दोस्तों, जरूर आगे बढ़ोगे, ठीक है। कहीं कहीं पे विश्वास करना भी जरूरी होता है। तो चलिए अब नोटिफिकेशन दिखते हैं दोस्तों। आप देख सकते हो दोस्तों, ये जो नोटिफिकेशन है ना, ये इस वैकेंसी की शॉर्ट नोटिफिकेशन है और इसी के बारे में मैं आप लोगों को वीडियो में बताने वाला हूं। चलिए अब इसी नोटिफिकेशन को रीड करते हैं। तो सबसे पहली बात आप देख सकते हो, ये जो वैकेंसी है ना, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड यानी कि आरआरबी के तहत है और एक दो हजार चौबीस भर्ती है। देखिए central centralise employment notice number एक दो हजार चौबीस, ठीक है, पहला नोटिफिकेशन है 2024 का। इसमें फॉर्म अप्लाई का डेट देख सकते हो आप, बीस जनवरी 2024 से 19 फरवरी 2024 तक होने वाली है। असिस्टेंट लोको पायलट की वैकेंसी लेवल टू के आधार पर आपको सैलरी मिलेगा उन्नीस हजार नौ सौ के आपका जो पे रहेगा और 18 से 30 साल एज रखी गई है, छप्पन सौ छियानवे पोस्ट आई है। हालांकि ये पोस्ट कम है, बढ़ भी सकती है दोस्तों, लेकिन ये वैकेंसी आपके लिए जरूर है। खुशखबरी तो है, लेकिन थोड़ा सा पोस्ट कम है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए इसमें क्वालिफिकेशन वगैरह सब कुछ दिया हुआ है और ये नोटिफिकेशन देखिए फीस वगैरह सब कुछ दिया है। और ये नोटिफिकेशन देखिए अहमदाबाद, अजमेर, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, बिलासपुर, चंडीगढ़, चेन्नई, गुवाहाटी, जम्मू, श्रीनगर, कोलकाता, मालदा, मुंबई, मुजफ्फरपुर, पटना, प्रयागराज, रांची, सिकंदराबाद, सिलीगुड़ी, तिरुवनंतपुरम, और उसके बाद गोरखपुर। ये सभी आरआरबी के जोन से ये वैकेंसी आई हुई है दोस्तों। इसी वैकेंसी के बारे में आप सबको बता दिया और किसी भी प्रकार का सवाल है तो जरूर कमेंट कीजिएगा दोस्तों। और ये नोटिफिकेशन आप अपने से पढ़ना चाहते हो तो इसको मैंने टेलीग्राम चैनल में डाल दिया, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है दोस्तों। ये हालांकि शॉर्ट नोटिफिकेशन है। अब चलिए व्हाइट बोर्ड की तरफ चलते हैं दोस्तों। दोस्तों इस प्रकार से आप सभी को मैंने नोटिफिकेशन भी दिखा दिया और ये नोटिफिकेशन आप अपने से डाउनलोड करना चाहते हो तो इसको मैंने अपने टेलीग्राम चैनल में डाल दिया है। आप टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहां से मिल जाएगा, या फिर मेरा यूट्यूब चैनल janmejay classes के नाम से आप टेलीग्राम में सर्च कीजिए, आ जाएगा, वहां से भी जाकर के डाउनलोड कर सकते हो, सबसे नीचे में है दोस्तों। ठीक है, किसी भी प्रकार का इस भर्ती से लेकर के आपका अगर सवाल है तो कमेंट में जरूर पूछेगा। और आज के लिए बस इतना है दोस्तों। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, चैनल में पहली बार आए हो या सब्सक्राइब नहीं किया हो, डेली नई नई भर्ती की अपडेट के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नई गवर्नमेंट जॉब, नई सरकारी नौकरी के अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।